दोस्तो अक्सर आपने अपने कैमेरा में दिखा होगा एक option होता है fps का जैसे 30 fps 60 fps 120 fps वागे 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 तो अगर आपको नहीं पता क्या है तो आज यह वीडियो में आपको यहीं बताने वाला हूँ नमस्क्राइब दोस्तो मैं हूँ आप दिख रहे हैं तो चलिए दोस्त इसका मतलब होता है frames per second या अगर मैं simple बाशा में कहूं तो फोटो पर सेकेंड या पिक्चर्स पर सेकेंड तो 30 fps या आपका कैमेरा एक सेकेंड में 30 फोटो क्लिक करेगा और दोस्ता आपका जो कैमेरा होता है फिर चाहे वह डीसलर कैमेरा हो स्मार्टफोन का कैमेरा या बहुत तीजी से होता है और जब आप वीडियो को प्ले करते हो तभी भी आपके स्क्रीन पे से एक सेकेंड में 30 फोटो डिस्प्ले होती है मतलब आपके स्क्रीन पे पहली फोटो आई गई दूसरी आई वह भी तीसरी और वह भी गई जैसे करते करते एक सेकेंड में 30 पानलो अगर मैंसा हाथ मेरा मुग कर रहा हूं तो 30 fps पे क्या होगा कि जो पहली फोटो होगी वह यहां होगी दूसरी यहां तिसरी चौतिया ऐसे करके करके पूरी 30 फोटो में मेरा यहां से यहां जाएगा लेकिन जब 60 fps में स्विच करूंगा तो जो हाथ के बीच का यहां तिसरी चौतिया ऐसे करके और कम हो जाता है डिस्टेंस जिसके चलिए आपकी 60 fps वाली वीडियो और भी स्मूथ होगी और ज्यादा अच्छी दिखेगी तो दूस्तों यह तो बात होगी नॉर्मल वीडियो लेकिन अगर मैं बात करूं स्लो मोशन वीडियो की या फा के पास प्ले करने के टाइम दूही ऑप्शन होते ही या तो 30 फोटो पर सेकेंड या 60 फोटो पर सेकेंड तो और ज्यादा तर इसमें से 30 fps वाला उप्शन यूज होता है तो दूस्तों मान लो मैंने fps को रख दिया 15 पे यानि कि मेरा कैमेरा एक सेकेंड में 15 फोटो क्लिक र इसा मैंने हाथ तो यह जो मैंने दो सेकेंड तक ऐसे किया वह फटा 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 एक सेकेंड में प्ले हो गया तो इसके करना मेरे जो वीडियो है वह बन गई फास फोटो अब दूस्तों में पूरा इसका उल्टा हो जाता है यहां पर मुझे fps को बढ़ा दीना परता है तो मुझे एक सेकेंड में तीस दूसरे सेकेंड में बाकी की तीस तीसे सेकेंड में और तीस तैसे करते करते मुझे चार सेकेंड लग जाएंगे वीडियो को प्ले करने में तो मतलब शूट करने में कितना टाइम लगा सिर्फ एक सेकेंड लेकिन प्ले करने में कितना चार सेक में देखती हो कि आपका जो गाड़ी है वो एकदम तेज़ते जाती है रोड पे और सीटी के उपर कैमेरा लगा होते है तो वह ऐसे ही शूट की जाती है एकदम कम करके लेकिन जब बाता थी स्लो मोशन की तो यहां पर आपके पास एक लिमिट आ जाती है जितना आपका कैमेर सब्सक्राइब करेंगा उतने ही आपको फ्पीस को बढ़ा सकते हो क्योंकि आपका कैमेरा उसकी कैपेसिटी से जाएदा तो फोटो स्कीत नहीं सकता उससे कम तो डेफिनित खीची सकते है तो मैं ध्यान में रख लो कि आपको जितना चाहिए उतना फास फॉर डियो खीचन समझाओं और दोस्तों मैं डेफिनेटली कह सकता हूं कि अगर थोड़ा सा भी दिमाग लगा हुए तो आपको एक अगर समझ में आजाएगा और दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना fps रखना है दोस्तों बस इस वीडियो के लिए इतना ही था अगर आपको व